Hey guys, what's up? Welcome to my YouTube channel Learn English with Jagdish Chandra Pandey. आज की इस वीडियो में हम class 10th का पहला चैप्टर पढ़ेंगे जो कि है a letter to God, ईश्वर के नाम एक पत्र। जैसे कि इसके हेडिंग से या इसके टाइटल से पता चल रहा है, a letter to God, ईश्वर के नाम एक पत्र। इसमें लेंचो ईश्वर के नाम एक पत्र लिखता है जिसमें वो उनसे पैसे की डिमांड करता है। बारिश के कारण उसकी फसल नष्ट हो जाती है। तो इस प्रकार की एक कहानी है। तो आइए जानते हैं इसकी summary. Summary of the lesson. Lencho was a hard working farmer. Lencho एक कठिन परिश्रमी किसान था। He was in, he lived in a valley. वह एक घाटी में रहता था। His house was situated on the top of the hill. उसका घर पहाड़ की चोटी पर स्थित था। He could see his fields from there. वो वहाँ से अपने फील्ड को देखा करता था या अपने खेतों को देखा करता था। He expected a good crop. उसने एक अच्छी फसल की उम्मीद लगाई थी या उसने सोचा था कि उसकी फसल इस बार अच्छी होगी। The field needed some drops of rain. खेतों को बारिश की कुछ बूंदों की आवश्यकता थी, यानी बारिश की आवश्यकता थी। He was hopeful for rain. वह बारिश की उम्मीद लगाए बैठा था। During his meal it began to rain. उसके खाने के दौरान बारिश शुरू हो गई। Lencho was overjoyed. Lencho का खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा, यानी लेंचो बहुत ही खुश हो गया। He went out to feel the pleasure of the rain. वह बारिश का आनंद उठाने के लिए या लुत्फ़ उठाने के लिए बाहर निकला। उसके बाद but suddenly a strong wind came and large hailstones began to fall. अचानक एक तेज तूफान या आंधी आई और हेल स्टोन्स मतलब ओले गिरने शुरू हो गए। It rails it hails for an hour. एक घंटे तक लगभग ओले गिरे, यानी बर्फबारी हुई। The field was white. खेत एकदम सफ़ेद हो चुके थे, बर्फ से ढक चुके थे। The corn was totally destroyed. फसल पूरी तरह से नष्ट हो चुकी थी। तो इससे आगे का देखेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। Lencho told his sons that they would go hungry this year. Lencho अपने दो बेटों से कहता है, अपने सन्स से कहता है कि इस साल हम भूखे रह जाएँगे। There was no one who could help them. वहाँ ऐसा कोई नहीं था जो उनकी मदद कर सकता था। All throughout the night, पूरी रात भर, Lencho thought only of his one hope. Lencho को केवल एक ही उम्मीद थी, the help of God, ईश्वर से सहायता की। लेंचो बिलीव्ड that, Lencho को विश्वास था कि गॉड्स आईज सॉ एवरीथिंग, भगवान की आंखें सब देखती हैं। He would not let them die of hunger. वो उन्हें भूखा नहीं मरने देंगे या भूख से नहीं मरने देंगे। The following Sunday, आने वाले संडे को, he wrote a letter to God. उसने ईश्वर के नाम एक पत्र लिखा।
He wrote, उसने लिखा, God, Ishwar, if you don't help me, अगर आप मेरी सहायता नहीं करेंगे, my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा परिवार इस साल भूख के कारण मर जाएँगे। I need a hundred paise, मेरे को हंड्रेड पैसे की आवश्यकता है, फॉर सब्सटेंस, सब्सटेंस के लिए। ही रोट टू गॉड, उसने ईश्वर को लिखा, ऑन द इन्वेलप, और इन्वेलप में उस लेटर को रख के सेंड कर दिया। He put the letter inside, उसने लेटर अंदर रखा एंड वेंट टू टाउन, और कस्बे की तरफ निकल पड़ा। एट द पोस्ट ऑफिस, और पोस्ट ऑफिस पर ही प्लेस्ड अ स्टाम्प, उसने उसमें स्टाम्प लगाया लेटर में, on the letter and dropped it into the letter box, और उसे लेटर बॉक्स में छोड़ दिया। इससे आगे का देखेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। अब postman showed the letter written to God to the postmaster. Postman जो था उसने ईश्वर को लिखा हुआ पत्र पोस्टमास्टर को दिखाया। The postmaster was a good tempered man, postmaster एक अच्छा स्वभाव का व्यक्ति था। ही लाफ्ड लाउडली, वह जोर से हंस पड़ा। एंड ओपन द लेटर, और पत्र खोला। In order not to shake the writer's faith in God, इस यह सोचकर कि लेंचो का जो भगवान पर फेथ है, विश्वास है, वो डगमगा न जाए, the postmaster decided to answer the letter. Postmaster ने लेटर का आंसर देने की सोची। The writer had asked for a hundred paise, writer ने हंड्रेड पैसे मांगे थे, यानी हंड्रेड पैसे की पैसे की डिमांड की थी लेंचो ने। तो इससे आगे देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। The postmaster asked for money, postmaster ने पैसे के लिए कहा फ्रॉम his employees, उसके कर्मचारियों से। He himself gave a part of his salary, उसने स्वयं अपनी सैलरी का एक हिस्सा दिया। He requested his friends to give him some पैसे, उसने अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट की कि उसे सम कुछ पैसे दी जाए दिए जाएँ। He was it was impossible for him to collect hundred paise, उसके लिए हंड्रेड पैसे कलेक्ट कर पाना असंभव था। He put the money in an envelope, उसने पैसे को इन्वलप में रखा and addressed to the Lencho, and Lencho के एड्रेस पर सेंड कर दिया। He and put the signature of God, और ईश्वर के सिग्नेचर कर दिए। द फॉलोइंग संडे, आने वाले संडे को लेंचो रिसीव्ड द लेटर, लेंचो ने लेटर रिसीव किया। When Lencho counted the money, जब लेंचो ने पैसे गिने, ही केम वेरी एंग्री, वह बहुत गुस्सा हुआ। Because the money was only seventy पैसे, क्योंकि जो मनी थी वो केवल सत्तर पैसे ही थे। He wrote another letter to God, उसने एक दूसरा पत्र ईश्वर को लिखा, to to send him the rest of the amount, कि बचा हुआ पैसा भी भेज दे। He requested God not to send it to him by the mail, mail के द्वारा ना भेजें ऐसी रिक्वेस्ट लेंचो ने की ईश्वर से। Because the post office employees were a bunch of crooks, उसे लगा कि जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ हैं वो बंच यानी ग्रुप है ऑफ क्रुक्स, क्रुक्स मतलब बेईमानों का ग्रुप है एक, बंच ऑफ ग्रुप्स। तो यहीं पर इसकी समरी ख़त्म होती है। तो आइए जानते हैं हमने क्या पढ़ा, शॉर्ट में डिस्कस करते हैं। इसमें क्या होता है, लेंचो एक कठिन परिश्रमी किसान था। वह एक घाटी में रहता था। उसका घर पहाड़ की चोटी पर स्थित था। वह वहाँ से अपने फील्ड यानी खेतों को देखा करता था। उसने एक अच्छी फसल की उम्मीद लगाई थी। The field needed some drops of rain. जो खेत थे उनको कुछ बारिश की बूंदों की आवश्यकता थी, यानी बारिश की आवश्यकता थी। He was hopeful for rain. वो उसे बारिश की उम्मीद थी। उसके खाने के दौरान एक दिन वर्षा हो गई। लेंचो वाज ओवरजेड। लेंचो बहुत प्रसन्न हुआ। वह बारिश का लुत्फ़ उठाने के लिए बाहर गया, लेकिन सडनली एक स्ट्रॉन्ग विंड केम, एक तूफान आ गया और ओले गिरने शुरू हो गए। लगभग एक घंटे तक ओले गिरे और खेत जो थे पूरे बर्फ़ से ढक चुके थे, यानी सफ़ेद हो चुके थे। तो कॉर्न वाज टोटली डिस्ट्रॉयड, फसल अच्छे से नष्ट हो चुकी थी। लेंचो ने अपने बेटों से कहा कि इस साल शायद वो भूखे मर जाएंगे। उसे किसी की उम्मीद नहीं थी, एक एक ही उम्मीद के अलावा ईश्वर से उम्मीद थी। तो उसने कहा कि भगवान की आंखें सब देख रही हैं, वो हमें भूख से नहीं मरने देंगे। आने वाले संडे को उसने ईश्वर के नाम एक पत्र लिखा और पत्र में उसने उनसे ईश्वर से हेल्प मांगी और उनसे हंड्रेड पैसे की डिमांड की। तो हंड्रेड पैसे की डिमांड करते हैं, उनका लेटर जो पोस्टमैन होता है वो पोस्ट मास्टर को दिखाता है और पोस्ट मास्टर एक अच्छा मिजाज का व्यक्ति होता है, जिस कारण वह उसका आंसर देने की सोचता है। वह अपने सभी एम्प्लॉयज़ के साथ मिलकर सत्तर पैसे ही इकट्ठा कर पाता है। उसके लिए सौ पैसे इकट्ठा कर पाना मुश्किल होता है। तो जितने पैसे हो पाते हैं वो लेंचो के एड्रेस पर भेजता है। तो लेंचो जब पैसे गिनता है तो वह बहुत दुखी होता है क्योंकि वो सत्तर पैसे ही थे। तो इस वजह से कहता कहता है कि अगली बार पैसे मेल द्वारा ना भेजे जाएं, क्योंकि जो पोस्ट पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ हैं वो बंच ऑफ क्रुक्स यानी बेमानू का एक समूह है। तो इस प्रकार की एक कहानी थी। So thanks for watching. Please do like, share and subscribe my YouTube channel and don't forget to press bell icon.